भदोवी जुले के गोपी गेंग बाजार में जीटी रोड पर मोजूद फ्लाई ओवर पर बुधवार की सुबह एक तेज रफ्तार पीकप हाईवे के फ्लाई ओवर पर खड़े कंटेनर में जाकर घुस गई है इस हादसे में पीकप सवार खलासी की मौके पर ही मौथ हो गई है जबकि पीकप ब्राईजर मामूली रूप से घायल हुआ है बिता जाता है कि हादसा इतना जबर्दस्त हुआ है कि पीकप के खलासी का सौब कंटेनर में फसा हुआ था मौके पर पहुची गोपी गेंड पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद केंटेनर से टीक अप के खलाशी का सव बाहर निकाला है और पुलिस ने शव को कबजे मिलेकर पोश्मॉटम के लिए भेज दिया है और पुलिस ने मृतक के परजलों को सूचना दे दी है बता जा रहा है कि मृतक टीक अप चालक के खलाशी की पहचान एटा जन्पत के शहादत नगर निवासी 25 वर्ची रमातांत के रूप में हुई है प्रत्यक्ष दर्सियों के मदाबिक बुद्वार को प्रयागराज से वाराशी की तरफ टीक अप जा रही थी गोपी गन बाजार के फ्लाइओओर पर पहुशते ही पीक अप बेकाबू हो गई और पहले सही मौल्जूद कैंटेनर पर पीक अप जाकर घुश गई हो और खलाशी की मौके पर ही पीक अप चालक के खलाशी की मौत हो गई है